त्योंथर के टमस नदी में Rajapur में बना पुल अब Suicide Point बन गया है। यहाँ बीती देर शाम एक युवक ने पुल से छलांग लगा दी। प्रत्यक्षदर्शियों की सूचना पर सोहागी थाना पुलिस द्वारा टमस नदी में सर्चिंग अभियान चलाया जा रहा है, लेकिन अभी तक कूदे युवक का सुराग नहीं लगा है। आपको बता दें कि टमस नदी का Rajapur पुल अब Suicide Point बनता जा रहा है। इसके पूर्व ही पुल से छलांग लगाकर कई लोग सुसाइड कर चुके हैं। आपको बता दें, कॉलेज से अपने साथी के साथ शंकरगढ़ तक जाने की बात कहकर निकला युवक बीच रास्ते में ही लापता हो गया। इस संबंध में मिली जानकारी के अनुसार फरियादी बालेंद्र प्रताप सिंह, शिक्षक बिरसा मुंडा शासकीय महाविद्यालय दिव्यंगमा द्वारा थाना सोहागी में इस संबंध की सूचना देते हुए बताया कि भगवान बिरसा मुंडा शासकीय महाविद्यालय दिव्यंगमा में लैब अटेंडेंट पद पर आसीन संदीप कुमार पांडे, पिता राम बाबू पांडे, 25 वर्ष, पथरोड़ा, थाना जवा, 15 जनवरी को शाम 4 बजे चिल्ला शंकरगढ़ तक जाने की बात कहकर मेरे साथ निकला था, जिसे मैं चिल्ला शंकरगढ़ रोड में छोड़कर अपने घर चला गया था। किंतु शाम 6:15 में संदीप के पिता ने संदीप के अभी तक घर नहीं पहुंचने की जानकारी मुझे फ़ोन पर दी, क्योंकि संदीप का मोबाइल लगातार स्विच ऑफ आ रहा था। संदीप का हुलिया रंग गोरा, लंबाई 5 फीट 6 इंच, इकहरा बदन व लाल रंग की जैकेट व पैर में जूता पहना हुआ बताया जा रहा है। देर शाम टमस नदी में बनी Rajapur पुल से एक युवक की नदी में छलांग लगाने की सूचना मिलने पर थाना प्रभारी सोहागी गोकुलानंद पांडे ने घनश्याम पांडे के नेतृत्व में SDRF की टीम को लेकर घटना स्थल में पहुंचकर नदी में डूबे युवक की तलाश प्रारंभ कर दी है। काफी खोजबीन के बाद भी लापता युवक का कोई पता नहीं चल सका है। SDRF team की तलाश अभी जारी है। पूरे मामले में प्रशासन की बड़ी लापरवाही उजागर हो रही है। न आज तक पुल पर लाइट और प्रकाश की व्यवस्था की गई और न ही आज तक पुल पर जाली लगाकर प्रतिबंधित किया गया, जिससे आत्महत्या करने वालों को रोका जा सके। जबकि Rajapur टमस नदी में पुल का निर्माण हुए लगभग 10 वर्षों से ज़्यादा हो गए हैं, पर आज तक पुल में प्रकाश की व्यवस्था नहीं की गई है, जिसके चलते आए दिन लूट और आत्महत्या जैसी घटनाएं हो रही हैं। अब देखना ये होगा कि इस घटनाक्रम के बाद प्रशासन की नींद टूटेगी या यूं ही दुर्घटनाएं होती रहेंगी। त्योंथर से हमारे रिपोर्टर आशुतोष शुक्ला की रिपोर्ट। बने रहें द khabardar news के साथ।